अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ हैदराबाद की शादियों में बनने वाले Red Chicken की रेसिपी। और जब आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करके इस चिकन को बनाएंगे तो आपके घर वाले आपसे इसे बार बार बनाने की फरमाइश करेंगे और ये रेसिपी आपकी रेसिपीज़ की फेवरेट लिस्ट में शामिल हो जाएगी। बहुत ही लजीज और लाजवाब बन के तैयार होता है चिकन, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और आप इसे नान और पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने का तरीक़ा। तो यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ किलो चिकन। चिकन को अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसके इस तरीके से मीडियम साइज़ के पीसेस को हम रख लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे टू टीस्पून फुल अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ टी स्पून हल्दी, टू टीस्पून लाल मिर्च powder, one teaspoon salt, one teaspoon chickenmasala powder, one teaspoon garam masala powder, half teaspoon काली मिर्च powder, one four teaspoon red food colour. इससे अच्छा सा कलर आएगा चिकन में। पंद्रह से बीस काजुओं में थोड़ा सा पानी डालकर हम इस तरीके से पेस्ट बना लेंगे। ये भी हम चिकन में डाल देंगे। टू टेबल स्पून विनेगर, आप इसकी जगह लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। Two tablespoon soya sauce, two tablespoon green chilli sauce, two tablespoon red chilli sauce, one tablespoon tomato ketchup. अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को चिकन के साथ ऊपर नीचे करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चार बड़े साइज़ के टमाटर को ग्राइंड करके इस तरीके से प्यूरी बना लेंगे। ये भी हम चिकन में डाल देंगे। दो बड़े साइज़ की प्याज को बिरयानी की प्याज की तरह फ्राई कर लेंगे, हाथों से क्रश करेंगे और चिकन में डाल देंगे। सौ ग्राम दही को डालेंगे। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे इंग्रेडिएंट्स को और इसे हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे दो से तीन घंटे। एक लगन में हम 250 एम एल के करीब ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जब गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे हाफ कप करी लीव्स, दो से तीन दालचीनी के स्टिक्स, चार से पाँच लौंग इलायची और दो मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे ताकि इसका फ्लेवर ऑयल में आ जाए। अब हम इसमें डालेंगे मैरिनेटेड किया हुआ चिकन और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर चिकन अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसे कवर करके thirty to thirty five minutes तक पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे।
बीच बीच में हम इसे एक दो बार चेक करके मिक्स करेंगे, वरना मसाला नीचे से लग जाएगा। हल्के हाथ से हमें चिकन को मिक्स करना होगा। 30 से 35 मिनट हो चुके हैं चिकन को पकते हुए। अब हम इसमें डालेंगे सात से आठ हरी मिर्च, एक बंच बारीक कटी हुई कोतमीर। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पकने के लिए हम 10 मिनट तक छोड़ देंगे। माशाअल्लाह पूरा घर महक रहा है चिकन की खुशबू से। अब हम एक बार चिकन को भी चेक कर लेंगे। तो चिकन अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, अंदर से अच्छे से पक चुका है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। माशाअल्लाह शानदार और लाजवाब हैदराबादी Red Chicken बनकर बिल्कुल तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और आपको इस चिकन को खाने के लिए शादियों का वेट करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आपका खाने का मन हो आप इसे झटपट और आसानी से घर पे बना सकते हैं। इस रमज़ान में इस Red Chicken की रेसिपी को ज़रूर बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।